Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। Bible में Prabhu Yishu मसीह को एक पदवी दी गई है और वो पदवी है परमेश्वर का मेमना। एक Prabhu Yishu का सेवक था जिसने एक दिन Prabhu Yishu को जब आते हुए देखा तो उसने ये शब्द कहे, देखो परमेश्वर का मेमना जो जगत का पाप उठा ले जाता है। Prabhu Yishu जगत का पाप उठा ले जाता है, जिससे एक बात साफ होती है कि Prabhu Yishu पूरे जगत के लिए आया। वो किसी विशेष देश के लिए या किसी विशेष धर्म के लिए नहीं आया। Prabhu Yishu मसीह पूरे जगत के लिए आया। हम और चीजों को तो सीमाओं से, देश की सीमाओं से, बाउंड्री से बांध सकते हैं, लेकिन सच्चे और जीवित परमेश्वर को सीमाओं से नहीं बांध सकते। वो सीमाओं से बहुत ऊपर है। उदाहरण के लिए, जब हर सुबह सूरज उदय होता है तो सबसे पहले कहां पर उदय होता है? जापान में होता है, उन्हीं इलाकों में होता है। तो क्या हम ये मान ले कि, अ, सूर्य जो है वो जापानीज है, या जापान इस बात का दावा करे कि सूरज हमारा है क्योंकि पहले हमारे यहां उसकी किरणें आती हैं? ऐसा तो नहीं है ना। पूरे जगत का है सूर्य। और वैसे ही जो और एक पदवी है Prabhu Yishu की, जिसमें उसको कहा गया है धार्मिकता का सूर्य, तो धार्मिकता का सूर्य वो किसी देश की बाउंड्री में नहीं बांधा जा सकता। वो पूरे जगत के लिए आया था। और उसने कहा, परमेश्वर का मेमना जो जगत के पाप को उठा ले जाता है, यानी पूरे जगत के पापों के लिए आया हो। आप कहोगे जगत में तो पाप बढ़ता जा रहा है। हां, बढ़ता जा रहा है क्योंकि वो Prabhu Yishu को अपना नहीं रहे हैं। जो सच्चे हृदय से उसको अपनाते हैं, अपने पापों से पश्चाताप करते हैं, उनके पाप क्षमा होते हैं, उनका जीवन बदलता है।
उदाहरण के लिए कि Bible में लिखा है, जो चोरी करता था अब चोरी ना करे, परंतु हाथों से मेहनत करे। तो अपने आप उस व्यक्ति का जीवन परिवर्तित होता है। Prabhu Yishu ने उस एक स्त्री से कहा, मैं तुझे दंड की आज्ञा नहीं देता हूँ, जाओ और आगे को पाप ना करना। इस प्रकार से व्यक्ति के जीवन में Prabhu Yishu कार्य करता है, जब एक व्यक्ति उसको अपने जीवन में बुलाता है। लिखा है प्रकाशित वाक्य में, और Yishu मसीह की ओर से जो विश्वास योग साक्षी और मरे हुओं में से जी उठने वालों में पहलौटा और पृथ्वी के राजाओं का हाकिम है, तुम्हें अनुग्रह और शांति मिलती रहे, जो हमसे प्रेम रखता है और जिसने अपने लहू के द्वारा हमें पापों से छुड़ाया है। जिसने अपने लहू के द्वारा हमें पापों से छुड़ाया है। वो ऐसा मेमना है जो हमारे लिए वध हो गया, और जिन्होंने विश्वास किया, Prabhu Yishu ने अपने लहू के द्वारा उनको पापों से छुड़ाया है। एक सवाल आता है कि क्यों Bible में Prabhu Yishu के लहू को इतना महत्व दिया गया है? कई गीत लिखे गए हैं प्रभु के संतों के द्वारा, जिससे पता चलता है कि एक विश्वासी के जीवन में, यानी एक उद्धार पाए हुए व्यक्ति के जीवन में, एक नया जन्म पाए हुए व्यक्ति ने, व्यक्ति के जीवन में, जिन्होंने जिसने Prabhu Yishu को अपने हृदय में अपनाया है, उसके जीवन में Prabhu Yishu का लहू एक बहुत बड़ी मुख्य बुनियाद है। हम इस घटना से इस बात को थोड़ा सा समझ पाते हैं। न्यूजीलैंड एक देश हम सब जानते हैं, इसकी आबादी अंदाजे से फाइव मिलियन यानी पचास लाख लोगों की है, लेकिन इस देश में सिक्सटी मिलियन यानी 600 लाख, ये कह सकते हैं 6 करोड़ भेड़ें हैं। मनुष्य की जनसंख्या केवल 50 लाख है, लेकिन भेड़ों की संख्या 600 लाख है या 6 करोड़ है। तो इससे हमें पता चलता है कि भेड़ों का बहुत बड़ा पॉपुलेशन और बिजनेस है। लार्जेस्ट एक्सपोर्टर न्यूजीलैंड है।
और स्वाभाविक बात है कि ये बहुत बड़ी आमदनी का ज़रिया भी है। जब छह करोड़ भेड़े हैं तो लाखों चरवाहे भी होंगे। और सैकड़ों सालों से न्यूजीलैंड में ये होता आया है, भेड़ और चरवाहे। तो एक बात बताई जाती है कि जब इतनी भेड़ें हैं तो रोज कोई ना कोई नए मेमने पैदा होते हैं। तो एक दिन की ऐसी घटना थी कि एक मादा भेड़ जो थी, उसने मेमने को जन्म देते हुए समय वो मर गई। वो मादा भेड़, वो माँ मर गई और वो मेमना जीवित रह गया। और साथ में ही एक ऐसी घटना हुई पैरेलली कि एक दूसरी मादा भेड़ ने एक मरा हुआ बच्चा जन्माया, मरा हुआ मेमना पैदा हुआ। यानी अगर हमारी साधारण भाषा में कहें, एक डिलीवरी में माँ मर गई और दूसरी डिलीवरी में बच्चा मर गया। तो दोनों के केस में बड़ी मुश्किल थी। पहले केस में जो मेमना जन्मा है वो माँ के दूध के बिना, माँ के ध्यान के बिना, पोषण के बिना मर जाएगा। और दूसरे केस में जिस माँ का मरा हुआ मेमना पैदा हुआ वो दुखी हो जाती है, है ना। मुझे नहीं मालूम, शायद दुख में मर भी जाती हो, क्योंकि भेड़ों का स्वभाव और मनुष्य का स्वभाव बहुत मिलता जुलता है। तो इन चरवाहों ने क्या किया, इन चरवाहों ने जिस मेमने की माँ मर गई थी उस मेमने को लेके उस मादा भेड़ के पास रख दिया जिसका बच्चा मर गया था, ताकि वो मादा भेड़ इस किसी और के जन्माए मेमने को दूध पिलाए, उसका ध्यान रखे और पोषण दे। लेकिन उन्होंने देखा कि जैसे वो मेमना उस मादा भेड़ के पास लाए, उसने उसको धक्का मार दिया। उन्होंने फिर बड़ी कोशिश की, वो धक्का ही मारती रही, उसको अपना नहीं रही थी, क्योंकि उन्होंने एहसास किया चरवाहों ने कि ये सूंघ के पता कर रही है कि ये मेरा, इसको पता चल रहा है कि ये मेरा बच्चा नहीं है, और इसलिए वो उसको इग्नोर करती है, उसको रिजेक्ट करती है, इनकार करती है।
तो एक चरवाहा के मन में एक विचार आया। उसने क्या किया, जो मरा हुआ मेमना पैदा हुआ था इस मां का, उसने उस मेमने के शरीर से कुछ खून लेकर जो जिंदा मेमना था उस पर लगा दिया, है ना, पोत दिया उस पर ऐसे हाथों से, और फिर इस मादा भेड़ के पास लाया और उसने एकदम उसे एक्सेप्ट कर लिया और उसको दूध पिलाया, है ना। यहां से हम एक बात, एक सत्य हमारे सामने आता है। सिर्फ एक छोटा उदाहरण है, परफेक्ट उदाहरण नहीं है, लेकिन एक सत्य हमारे सामने आता है, है ना। एक मरे हुए <clears throat> मेमने का खून जब एक जिंदा मेमने पर लगाया गया तो जो दुखी मां थी उसने उस मेमने को भी एक्सेप्ट कर लिया अपने, अपना बच्चा समझ के। और ऐसा ही कार्य Prabhu Yishu मसीह ने हमारे लिए किया। जब हम परमेश्वर के उस सेत मेत के उद्धार को ग्रहण करते हैं, जब Prabhu Yishu जो हमें अनंत जीवन देने आया हम उसे एक्सेप्ट करते हैं, तो Bible बताती है कि Prabhu Yishu का लहू हमें शुद्ध करता है और हमें ढांप देता है, और तब परमेश्वर हमें अपना समझकर एक्सेप्ट करता है। अपने प्रिय पुत्र में वो हमें ग्रहण करता है। मुझे और आपको अधिकार मिलता है कि अब से परमेश्वर मेरा पिता है। क्यों? क्योंकि वो अपने पुत्र का लहू जो उसके पुत्र ने कलवरी के क्रूस पर बहाया, उसे पवित्र और धर्मी बलिदान करके आंकता है, जो हमारे लिए हुआ। और इस प्रकार से हम Yishu के लहू के द्वारा पाप और पाप की भयानक, अ, नतीजे से बच जाते हैं। वचन में एक बहुत बड़ी भीड़ स्वर्ग में दिखती है एक परमेश्वर के दास को दर्शन में, और उस भीड़ के बारे में कहा जाता है, इन्होंने अपने अपने वस्त्र मेमने के लहू में धोकर श्वेत किए हैं। इन्होंने अपने वस्त्र मेमने के लहू में धोकर श्वेत किए हैं। आपके वस्त्र कैसे हैं?
आपका जीवन जब परमेश्वर देखता है तो क्या श्वेत है या उस पे दाग और धब्बे लगे हुए हैं? पाप के गाढ़े गाढ़े दाग जो कोई साबुन और पानी धो नहीं सकता, मिटा नहीं सकता। यिर्मयाह में लिखा है कि तू कितना भी साबुन लगा ले, कितना भी सोडा लगा ले, लेकिन तेरे पाप के धब्बे मेरे सामने से नहीं जाएँगे। सिर्फ Yishu का लहू है जो हमारे पाप के धब्बों को एक बार और हमेशा के लिए दूर कर देता है। चाहे तेरे पाप लाल रंग के हो, चाहे अगरवानी रंग के हो, मैं तुझे श्वेत कर दूँगा। प्रभु का ये आश्वासन है हमारे लिए, वादा है। लिखा है लय व्यवस्था में, क्योंकि शरीर का प्राण लहू में रहता है, शरीर का जीवन लहू में है। और ये प्रभु कहता है, उसको मैंने तुम लोगों को वेदी पर अर्पण करने के लिए दिया है कि तुम्हारे प्राणों के लिए प्रायश्चित किया जाए। लहू के द्वारा प्रायश्चित है, पवित्र लहू के द्वारा। कहां मिलेगा पवित्र लहू? किसी का नहीं है, किसी प्राणी का नहीं है, किसी व्यक्ति का नहीं है। और लिखा है इब्रानियों में, और बिना लहू बहाए पापों की क्षमा नहीं प्राप्त होती। बिना लहू बहाए पापों की क्षमा नहीं प्राप्त होती। ये भेद है, है ना? ये एक भेद है जो हम पूरा अपने दिमाग से नहीं समझ सकते। थोड़ा बहुत हमें समझ में आता है, है ना? और ये कारण है कि परमेश्वर के मेमने को क्यों अपना पवित्र लहू बहाना पड़ा, ताकि मैं एक बार और हमेशा के लिए पापों की क्षमा पाऊँ और उस लहू के कारण एक बार और हमेशा के लिए परमेश्वर की संतान बन जाऊँ। तो इसलिए आज ही प्रार्थना कीजिए, सच्चे हृदय से पश्चाताप कीजिए, उस Prabhu Yishu पे विश्वास करें जिसने आपके लिए अपना लहू बहा दिया और तीसरे दिन जी उठा। जब आप विश्वास करते हैं, उसका लहू आपको ढांप देता है। आज ही प्रार्थना करें, Prabhu Yishu आपको आशीष दे।